Hello dear students and welcome to another video of totalenglish. आज के इस वीडियो में हम लोग Nationalism In India के फोर्थ पार्ट को देखने वाले हैं। Nationalism In India के अब तक के तीन पार्ट मैं बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आई वाले बटन पर दे देता हूं, वहां से आप देख सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन से जाके भी देख सकते हैं। अभी तक हमने क्या देखा था, अभी तक हम Non cooperation Movement में आ चुके हैं और इसका जो इम्पैक्ट कहाँ कहाँ पड़ा है वो हम लोग देख रहे हैं। तो शहरों में क्या हुआ, टाउन में क्या हुआ, ये हमने देखा। कंट्री साइड मतलब गांव एरिया, रूरल एरिया जो होता है वहाँ पर क्या हो रहा था, उसमें हमने कुछ पार्ट को देखा था। बाकी के पार्ट से आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। सारा का सारा नोट, सारा का सारा एक्सप्लेनेशन बिल्कुल N C E R T based है। तो आप चाहे तो बुक पढ़ें या चाहे तो आप इसे देख लें, या अगर बेहतर रिवीजन चाहते हैं तो ये वीडियो देखकर अगर आप N C E R T book को रीड कर लेंगे सो वो बेस्ट रहेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने देखा था कि अवध यूपी, यहाँ पर Non cooperation Movement में क्या-क्या हो रहा था, यहाँ पर बाबा रामचंद्र के द्वारा क्या-क्या लीडरशिप किया गया, किन-किन चीज़ों में पर उन्होंने आवाज़ उठाई। ठीक है, अगला स्टेट हमें देखना है आंध्र प्रदेश। ये बेसिकली एग्जाम्पल के तौर पे दिया है कि मान लीजिए कि Non cooperation Movement तो हुआ तो पूरे इंडिया में, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे दो तीन स्टेट का कुछ उदाहरण यहाँ पर दे दिया है। तो आंध्र प्रदेश में क्या हो रहा था, आंध्र प्रदेश में जो पहाड़ी इलाके हैं, गुडेम हिल्स जो है वहाँ पर आंध्र प्रदेश में, वहाँ पर देखिए militant guerrilla movement started spread in the early nineteen twenties. Guerrilla movement वहाँ पे स्टार्ट हुआ था, जिसके लीडर थे अल्लूरी सीताराम राजू। ठीक है, अल्लूरी सीताराम राजू ये जो थे, आ, इन्हें इनकारनेशन ऑफ गॉड मतलब भगवान का अवतार भी माना जाता था। मतलब ऐसा लोग मानते थे आ, कि इनके पास सुपर नेचुरल पावर्स है। ठीक है, सुपर नेचुरल पावर्स मतलब जो इन, आम इंसानों के पास नहीं होता है। ठीक है, तो ये एक लीडर थे यहाँ के और ये महात्मा गांधी के फॉलोअर भी थे। जो Mahatma Gandhi national Non cooperation movement को स्टार्ट कर रहे थे तब इन्होंने भी अपने तरफ से उसे सपोर्ट किया था। हालांकि हम लोग यहाँ पे देखते आ रहे हैं अभी तक कि अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से Non cooperation Movement को ट्रीट किया जा रहा है। तो आंध्र प्रदेश में ये लोग भी वायलेंट वे में चलते थे। ठीक है, गुरिल्ला वारफेयर टेक्निक इनके पास मतलब लड़ने की तक, तकनीक थी। ये लोग छुप कर वार, वार करते थे। आ, जैसे कि जंगलों में आपने देखा होगा मूवीज़ वगैरह में कि जंगलों में कैसे छुप छुप के तीर धनुष का ये लोग उपयोग करते थे। तो ये लोग भी अपने तरीके से आ, लड़ाई में हिस्सा ले रहे थे। एक कानून बनाया गया था ठीक है, पहला इसको पॉइंट को पढ़ लेते हैं। Against the forest areas by the colonial government preventing people from entering the forest to graze their cattle और कलेक्ट फ्यूल, वुड एंड फ्रूट्स। उन्होंने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कई सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे फॉरेस्ट एरिया में कि वहाँ कोई भी नहीं जा सकता है बिना परमिशन के। तो अब ये लोग तो जंगल में रहने वाले ट्राइबल लोग हैं, ये लोग से अगर जंगल छीन लिया जाएगा तो इनका पूरा का पूरा आज़ादी, पूरा का पूरा अधिकार ही छीन लिया जाएगा। तो ये लोग भी बहुत गुस्से में थे और आ, इसी Non cooperation Movement को ध्यान में रखते हुए ये लोग भी आगे आ चुके थे। They felt that their traditional rights were being denied. उन्हें लगा कि उनके जो पारंपरिक जो अधिकार हैं उन्हें छीन लिया गया है। तभी 1859 में एक कानून आया था, 1859 से ही ये कानून बना हुआ था कि inland immigration act. Inland immigration act के तहत क्या था कि जो प्लांटेशन वर्कर्स थे, जो खेतों में काम करते थे प्लांटेशन वर्कर्स, उन्हें परमिशन नहीं दिया गया था कि वो खेत छोड़ के, टी गार्डन छोड़ के अपने घर को जा सके या आ जा सके नॉर्मली। तो एक तरह का उन पर प्रेशर था, एक तरह कह सकते हैं वो लोग गुलामी में थे। तो इसके लिए उन लोगों ने लड़ाई किया कि इसे एबॉलिश किया जाए, ये जो एक्ट है, ये कानून है जो इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट, इसको ख़त्म किया जाए। ठीक है, आगे देखते हैं। When they heard of Non cooperation movement, thousand of workers defied the authorities and left for their homes. जब उन्हें पता चला कि Non cooperation Movement शुरू हो चुका है और पूरे भारत से लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, तो कई जो वर्कर्स थे जो गार्डन में काम करते थे, टी गार्डन्स में, वो लोग अपने प्लेसेस को छोड़कर आने लगे Non cooperation Movement में भागीदार होने के लिए। लेकिन बीच रास्ते में ही वो लोग कभी पहुंच नहीं पाए और उन लोगों को पकड़ लिया गया by the Britishers, by the British government, और उन्हें पीटा भी गया, ब्रूटली बीटन अप। ठीक है, तो ये हो रहा था। हाँ, और एक चीज़ यहाँ पर ये बताना इम्पोर्टेंट है कि अल्लूरी सीताराम राजू जो थे, अल्लूरी सीताराम राजू थे, उन्हें भी अरेस्ट कर लिया जाता है। ठीक है, उन्हें अरेस्ट किया जाता है और उसके बाद उन्हें भी एग्जीक्यूट कर दिया जाता है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कि Non cooperation Movement के ख़त्म होने के क्या-क्या विभिन्न कारण थे, क्या-क्या मेन रीजंस थे। ठीक है, slowing down of Non cooperation movement, ये क्यों ख़त्म होने लगा, क्यों धीमा पड़ गया रफ्तार। पहला पॉइंट कि हमने पढ़ा था कि खादी के वस्त्र जो थे, खादी क्लॉथ, ये इनका बहुत ज़्यादा उपयोग कर रहे थे इंडियंस। क्यों? क्योंकि ये भारत में बनाए जा रहे थे और क्योंकि वो लोग ब्रिटिश गुड्स का बॉयकॉट कर रहे थे। लेकिन होता क्या था कि खादी के जो कपड़े थे वो एक्सपेंसिव होते थे। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ khadi cloth was more expensive, khadi cloth was more expensive than mill cloth and poor people could could not afford to buy it. As a result they could not boycott mill cloth for too long. तो मिल के बने कपड़े को वो लोग ज़्यादा समय तक बॉयकॉट नहीं कर पाए क्योंकि उनके पास उतने पैसे नहीं थे कि वो इतने महंगे खादी कपड़े को हमेशा पहन सके। तो ये एक कारण था।
नेक्स्ट पॉइंट है कि alternative Indian institutions were not there which could be used in place of British ones. वहाँ पर क्या हो रहा था कि जितने भी स्कूल कॉलेजेस के जो बच्चे थे, छात्र थे, टीचर्स थे, वो लोग सब गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन जो सरकार के द्वारा जो इंस्टीट्यूशन बनाया गया था उसको छोड़ के आ, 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 उसको छोड़ के आ, दूसरे इंस्टीट्यूशंस में सोच रहे थे हम लोग पढ़ाई कर लेंगे। लेकिन इंडियन इंस्टीट्यूशन उस समय तक उतने विकसित नहीं हुए थे जितना कि ब्रिटिशर्स के द्वारा बनाए गए थे। तो इसलिए उन्हें भी फिर से पढ़ाई को तो छोड़ नहीं सकते ज़्यादा लंबे समय तक, वापस आना पड़ा और उन्हीं गवर्नमेंट स्कूल्स में जो स्टूडेंट्स और टीचर्स थे वो लोग वापस फिर से आने लगे। लॉयर्स जो थे वो अपने काम पर आने लगे। आखिर कब तक आदमी काम रोक कर रखे, जब तक उसका कोई रिजल्ट ही नहीं निकल रहा है तो लोग वापस मजबूरी में वापस आने को तैयार हो गए। एक बड़ा इंसिडेंट ये रहा चौरी चौरा इंसिडेंट। चौरी चौरा यूपी में एक प्लेस है। वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर एक पुलिस स्टेशन था जहाँ जिसको लोगों ने घेर कर उस पर आग आग लगा दिया और जिसमें कि कई पुलिसमैन पुलिसमैन मारे गए और कुछ सिविलियंस भी मारे गए। तो इस कारण से महात्मा गांधी ने ये सोचा कि ये एक वायलेंट होता जा रहा है मूवमेंट और इन्होंने Non cooperation Movement को कॉल ऑफ कर लिया, मतलब इसे वापस बुला लिया। इस तरह से Non cooperation Movement ख़त्म हो गया था। ठीक है, देखिए डेट्स वगैरह जितना है वो मैं लास्ट में एक एक पूरा सीरीज़ में दे दूंगा, पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक का जितना डेट रहेगा। ठीक है, जिस दिन चैप्टर ख़त्म होगा उस दिन वो एक डिटेल में आपको दे दूंगा ताकि उसको भी आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, इससे रिवीजन हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। अब हम लोग एक बड़े मूवमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। कौन सा मूवमेंट? Civil disobedience movement. लेकिन इतने जल्दी वो अभी आने वाला है नहीं, उसके पहले जो जो घटनाएं हमारे देश में घट रही थी हम लोग पहले उस पर बात करेंगे, क्या क्या हो रहा था। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर देखने लायक ये है कि कांग्रेस पार्टी जो थी उनमें थोड़ा भेदभाव, आपस में मतभेद होने लगा था। कैसा मतभेद हो रहा था? तो अब आपको पता है Non cooperation Movement जब चल रहा था तब उन्होंने इलेक्शंस में हिस्सा नहीं लिया था और इलेक्शंस में हिस्सा नहीं लिया था तो अब जब Non cooperation Movement को वापस बुला लिया गया तो कांग्रेस पार्टी के कुछ लीडर्स, ठीक है, कुछ लीडर्स ने ऐसा सोचा कि अब हम लोगों को आ, इलेक्शन लड़ना चाहिए। क्यों क्यों इससे क्या होगा, इलेक्शन लड़ेंगे हम लोग, जीतेंगे तो एक अच्छे पावरफुल पोस्ट में आएंगे, तब हम अपनी बातों को मनवा सकेंगे। ठीक है, तब उन्होंने Swaraj Party का निर्माण किया। ठीक है, यह देखिए Swaraj Party was formed by C R Das and Motilal Nehru. ठीक है, अब ये ये सब सीनियर पीपल थे, सीनियर सिटीजन थे, और इनमें जो यूथ थी, यूथ पार्टी थी, मतलब कांग्रेस के अंदर में ही, उन लोगों का सोच थोड़ा अलग था। उन लोगों का सोच ये सब इलेक्शन वगैरह के तरफ झुकाव नहीं था। जैसे कि यूथ में थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, मोतीलाल नेहरू के बेटे जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस, ये सब उस टाइम युवा पीढ़ी थे।
और युवा पीढ़ी से बिलोंग करते थे और इनका सोच भी अलग था। इनका सोच था कि जैसा Non cooperation Movement एक बार हुआ, जैसे मास रेवोल्यूशन किया गया, उस तरह के और मास रेवोल्यूशन हम लोग करें जिससे ब्रिटिश सरकार पर ज़्यादा दबाव बनाया जा सके। तो ये दो तरह की बातें कांग्रेस के अंदर में ही चल रही थी। ये एक सीन हो गया। दूसरा सीन था कि वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन हो रहा था, मतलब पूरी दुनिया में उस वक्त इकोनॉमिक डिप्रेशन था। इकोनॉमिक डिप्रेशन का मतलब होता है आर्थिक मंदी। आर्थिक मंदी में क्या होता है ना, पैसे वगैरह की कमी हो जाती है, नौकरियां नहीं रहती है, बेरोजगारी हो जाती है, ठीक है। तो इससे सब कोई जूझ रहा था, पूरा दुनिया इससे जूझ रहा था। इसका इम्पैक्ट हमारे देश में भी देखने को मिला। Late nineteen twenties Indian politics again shaped because of two factor. दो कारण के चलते हमारे पॉलिटिक्स पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा। क्या क्या था? पहला, world wide economic depression. World wide economic depression का प्रभाव हमारे देश में भी पड़ा। और दूसरा था फॉलिंग एग्रीकल्चरल प्राइसेस। अब कह सकते हैं कि ये इसके चलते ही हुआ। देखिए, इकोनॉमिक डिप्रेशन है, आर्थिक मंदी है, जब पैसे नहीं रहेंगे तो वो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स है उसको खरीदेगा कौन? तो खरीदेगा कोई नहीं, तो किसानों को उसके दाम नहीं मिलेंगे, इससे किसान घाटे में जाएंगे। तो जो एक्सपोर्ट हम लोग करते थे वो एक्सपोर्ट का ग्राफ आ गया नीचे, ठीक है, जिसका बहुत बड़ा असर हमारे ऊपर पड़ा, क्योंकि हमारा देश ही है एग्रीकल्चरल कंट्री, ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर पर ही डिपेंडेंट होते हैं। The statutory commission was set up to look into the functioning of the constitution system in India, ठीक है। अब उन्होंने एक कमीशन का गठन किया जो कि भारत में आके कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम को बना सके। उन्होंने सोचा कि हम लोग एक संविधान का निर्माण करें। किसने? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, जो कि भारत में आए और रूल्स रेगुलेशंस को बना सके। तो 1928 में Simmon Commission नाम का आ, इन्होंने कमीशन गठन किया, जिसके हेड थे जॉन साइमन, ठीक है। जॉन साइमन और उनका जो टीम था उन्होंने मिलकर एक कॉन्स्टिट्यूशन को डेवलप किया, उसे बनाया। लेकिन उसका डीमेरिट ये था कि उसमें एक भी इंडियन नहीं थे, ठीक है, एक भी इंडियन उसमें नहीं थे। जब आप भारत देश का कॉन्स्टिट्यूशन निर्माण कर रहे हैं और उसमें एक भी इंडियन को नहीं रखेंगे, इसका मतलब आपके उद्देश्य जो है उस पर संदेह होगा, उस पर डाउट होगा कि बिना इंडियन के रहते आप कैसे समझ समझ सकते हैं कि कौन सा संविधान हमारे लिए सही होगा या गलत होगा। तो जिसका इंडियंस ने जोर शोरों से विरोध किया। तो जब वो लोग भारत आए तो हमने क्या किया, स्लोगन लगाए, बैनर्स लेकर उसके सामने विरोध करने को आ गए और कहा go back Simon, Simon go back, ठीक है। साइमन गो बैक के नारे लग, लगने लगे। कोई भी Simmon Commission को लेकर संतुष्ट नहीं था।
तो जिसको ले देखते हुए देखते देखते यहाँ पर फिर से माहौल गरमाना शुरू होने लगा था, जिसका रिएक्ट किया था लॉर्ड इरविन ने। लॉर्ड इरविन ने सोचा कि अब जो लोग हैं ये लोग भड़क रहे हैं, तो इन्हें शांत करने के लिए एक और इन्हें भ्रम में डाला जाए। मतलब वो लोग हमेशा भ्रम में डालते थे, अलग-अलग तरह के ऑफर्स लेकर आते थे, जिसमें कई बार महात्मा गांधी भी फंस जाते थे और बड़े-बड़े लीडर्स भी फंस जाते थे, ठीक है। तो लॉर्ड इरविन जो वाइसरॉय था उसने ऑफ़र किया दो चीज़, पहला डोमिनियन स्टेट, दूसरा एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आना। ये दो मांग, ये दो डिमांड्स या ये दो प्रपोजल ऑफर किए किसने, डोमिनियन स्टेटस का और टेबल, टेबल कॉन्फ्रेंस का किसने, लॉर्ड इरविन ने। तो डोमिनियन स्टेटस का मतलब पहले समझिए। उन्होंने कहा कि, कि तुम भारतीयों, भारतीय लोगों को डोमिनियन स्टेटस हम लोग दे देंगे। इसका मतलब क्या था कि मतलब यहाँ पर सरकारें जो चलेगी वो भारतीयों के द्वारा चलेगी, लेकिन जो ऑर्डर्स वगैरह रूल्स वगैरह जो आएंगे वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ही आएंगे। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इनडायरेक्टली तो सरकार ब्रिटिश गवर्नमेंट ही चला रही है। तो ये एक तरह का घुमा फिरा के वही बात होने वाला बात हो गया, ठीक है। तो डोमिनियन स्टेटस को लेकर कांग्रेस में भी काफ़ी विवाद हुआ, कुछ लोग इसको सपोर्ट भी कर रहे थे, कुछ लोग सपोर्ट नहीं भी कर रहे थे। क्योंकि डोमिनियन स्टेटस का मतलब क्या था कि एक अधूरा आज़ादी कह सकते थे, हाफ इंडिपेंडेंस, लेकिन हम लोगों को तो चाहिए था फुल इंडिपेंडेंस, इसलिए इस पर सहमति नहीं बनी और इंडियंस ने इसे ठुकराया। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पर जाने पर भी ये पीछे हट गया। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस मतलब एक तरह का मीटिंग होता है जहाँ पर आगे के बातों को डिसाइड किया जाता है, ठीक है। अब देखते हैं, तो 1929 दिसंबर का टाइम था, उस वक्त जवाहरलाल नेहरू जो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के, उन्होंने ये लाहौर कांग्रेस जो मतलब उनका मीटिंग चल रहा था लाहौर कांग्रेस में, वहाँ पर उन्होंने डिमांड रखा और वहाँ से घोषित किया कि हम लोगों को पूर्ण स्वराज ही चाहिए, कोई डोमिनियन स्टेटस की बात नहीं करेगा, वी वांट फुल इंडिपेंडेंस। पूर्ण स्वराज को यही English में बोलते हैं फुल इंडिपेंडेंस। और आने वाले जो 26 जनवरी होगी 1930 की, उस दिन हम लोग अपना आज़ादी का दिवस मनाएंगे। लेकिन इतना आसान तो था नहीं, सो ब्रिटिशर्स ने इसे एक्सेप्ट नहीं किया और ये बात वही की वही रह गई, ना बात आगे बढ़ा, ना उनका डोमिनियन स्टेटस आया, ना हमारा फुल इंडिपेंडेंस आया और बात का रिजल्ट कुछ नहीं निकला। आगे हम लोग देखेंगे सॉल्ट मार्च और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का शुरुआत। ये पॉइंट हम लोग दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। So do like the video, share to your friends and subscribe to my channel Total English. Thank you so much.